आज़ादी के बहत्तर साल बाद भी भारतीय समाज जातिवाद से बुरी तरह ग्रस्त है। आज भी दलित शोषण, अत्याचार, भेदभाव का शिकार हो रहे हैं। ताज़ा उदाहरण राजस्थान के चित्तौड़गढ़ ज़िले के लक्ष्मीपुरा गाँव में देखने को मिला है। इस गाँव में मंगलवार की रात दलित युवती की बिंदौली पर जातिवादी सवर्णों ने पत्थर फेंके। दरअसल लक्ष्मीपुरा निवासी नाथुलाल भाम्बी की बेटी की बिंदौली निकल रही थी। इसी दौरान गाँव के दस सवर्ण युवकों ने बिंदौली पर पत्थर फेंकना शुरू कर दिया। बिंदौली में शामिल परिवार के लोग कुछ समझ पाते। इससे पहले ही स्वर्ण युवकों ने दुल्हन के भाई रमेश और शिवलाल पर लाठियों से वार कर दिया। दोनों भाइयों के हाथ फ्रैक्चर हो गए हैं। घर के मुखिया नाथुलाल को इतना पीटा गया कि वो अस्पताल में भर्ती है। अब सवाल ये उठता है कि अगर आज़ादी के बहत्तर साल बाद भी समाज ये हद तक जातिवाद से ग्रस्त है तो किस बात के लिए आज़ादी का जश्न? सत्ता में कोई भी जातिवाद यथावत बना रहता है। फ़िलहाल राजस्थान में कांग्रेस का शासन है, इससे पहले बीजेपी का था। पहले भी ऐसी घटनाएँ सामने आ चुकी हैं और अभी भी आ रही है। इससे तो यही साबित होता है कि दोनों पार्टियों में ही कुछ गड़बड़ है, जिसकी वजह से राजस्थान जातिवाद से मुक्त नहीं हो पाया। क्या कांग्रेस और बीजेपी दोनों पार्टियों में ज़्यादातर सवर्ण नेता है, इसलिए राजस्थान जातिवाद से ग्रस्त है? पूरे भारत का भी यही हाल है। इन्हीं दो पार्टियों के नेताओं ने केंद्र की सत्ता भी संभाली है। एक सवाल और, खुद को सामाजिक पुरोधा कहने वाली जातियों ने समाज से जातिवाद को खत्म क्यों नहीं किया? जो जातियाँ खुद जातिवाद का शिकार थी, उनसे ऐसी उम्मीद करना तो धूर्तता होगी। आरक्षण के खिलाफ मुहिम चलाने वाली जातियों ने जातिवाद के खिलाफ आंदोलन क्यों नहीं किया?